दिल्ली मेट्रो का एक इवेंट है, जिसको बोलते हैं, दान उतसब, जो भी चीज आपके पास सर्प्लस में है, आप उसको दान कर सकते हैं, आप यदि जमा करेंगे उन तमाम चीजों को, जो हमारे वोलेंटियर्स हैं, तो वो चाहे वो और्फनेज में जाएं, या फिर ओल् कर सकते हैं, और उसके बाद हम उन सारी चीजों को redistribute करेंगे, जो भी नीडी लोग हैं, जैसे ओर्फन होगे, old age homes होगे, तो इस प्रकार से इसका main motive यह है, तो यह event जो है, वो अभी फिलहाल दिल्ली में चल रहा है, और अलग-अलग Metro Sessions पे यह चलाया जा रहा है, और जो प्रोजेक्ट सक्षम 3.0, यह इसके साथ मिल करके काम कर रही है, और प्रोजेक्ट सक्षम प्लस इल्ली Metro, फिलहाल अभी जो यह काम जो चल रहा है वो 30,000 Metro Session, विष्विद्याले Metro Session, और को सा Metro Session? ITO Metro Station, कश्मीरी गेट, GTB नगर, अजादपुर एंड लाल किला, सुप्रीम कोट तो यदि आपके पास कोई भी ऐसा समान है जो सर्पलस में है, कोई पुराना कपड़ा है, जो यूज में नहीं है या फिर कोई किताब है जो अब आप यूज नहीं करते हैं, एक समय था जब आपने यूज किया उसे, और यदि चाहते हैं कि इन सामान को या किताब को, जो भी चीज़ें आपके पास है कोई और यूज कर ले, तो ऐसे सामान को इन Metro Sessions पे आप आकर के हमारे volunteers को दे सकते हैं यह कब-कब होंगे वहाँ पे अवलेबल, यह दो तारिक से लेकर आठ अक्टूबर तक रहेंगे वहाँ पर दो अक्टूबर से आठ अक्टूबर तक यह जो भी Metro Sessions बताएगे हैं यहाँ पे आके आप इन चीज़ों को दे सकते हैं वैसे यह प्रोजेक्ट सक्षम क्या है थोड़ा दो मिनट के लिए बता दो इक प्रोजेक्ट सक्षम एक Legal Awareness और Free Legal Aid प्रोवाइड करने का एक प्रोजेक्ट है जो लोग Legal Services से बंचित है हम उनकी Free Of Course सेवा करते हैं अपने experience के थुरू और उनको हम Free Legal Aid, Free Legal Advice प्रोवाइड करते हैं मुथ कानूनी सला है और इनके साथ और कई उनिवर्सिटी जुड़ी है यह प्रोजेक्ट छे स्टेट्स में चल रहा है और अबोव 20 उनिवर्सिटी कोलाबरेशन में इस प्रोजेक्ट के द्वारा हम क्या करते हैं कि दो काम करते हैं वैसे तो कोई काम करते हैं लेकिन जो मेन अभी काम है एक तो Legal Literacy को हम बढ़ाते हैं और दूसरा यह है कि जो अभी दानल सब की बात हो रही है वो वेसिकली दिल्ली मेट्रो का प्रोजेक्ट है बट वो हमारे साथ जो है वो काम कर रहे हैं अभी फिलाल तो आपके पास कुछ भी सर्पलस में हो तो आप दो तारिक से ले करके आठ तारिक तक आप इन मेट्रो सिशन्स पे आ करके आप हमारे वोलिंटेर्स को वहाँ पे दे सकते हैं और विशे जनकारी के लिए कि सक्षम प्रोजेक्ट क्या है और पहले क्या क्या काम हुआ है उसके बारे में भी आप उनसे जनकारी ले सकते हैं तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है कि यदि आपके घर में कोई ऐसी चीजे हैं यदि आप नहीं दान करेंगे तो वह वैसे ही कई साल रखा रहेगा और कुछ नहीं होगा उसका इसलिए यह अच्छा होगा कि उसे कोई न कोई यूज कर लेगा चाहे वो पुराना कपड़ा हो किताब हो या कुछ और हो तो मैं आपसे अपील करता हूँ कि आप जरूर इन पर्चुक्लर मेट्रो सेशन पर आकर के दो से आठ तारीक के बीच में समय क्या है कोई समय सुबह 10 से रात के 9 बजे तक रात के 9 बजे तक और बिसिकली साम में आप आजाए जब भी समय में आप आजाए और यदि यह नहीं आप आते हैं तो क्या option है कुछ कोई हमारा help line number या कुछ ऐसा हो सकता है help line number तो नहीं है बट किसी और के थ्रू अगर पह पुराना किताब तो होगा तो एक दिन प्लान करते हैं और देते हैं यहां पर और एक और चीज है कि जो law students इससे देख रहे हैं और आप यदि दिने आते हैं आपर कुछ तो मैं एक काम कर सकता हूं कि आपके साथ और आपका रिकॉर्ड हमें मिल जाता है तो आपको मैं खुझ समय दूगा और आप मेरे चमर में आ करके 10 minute 20 minute आप बात करें कुछ शेदी समस्य है कुछ career guidance को लेकर कोई बात है तो हम आराम से कॉफी चाय पी करके उसको बात कर सकतें बस मेरा पील यही है कि आप लोग इसको जल्दी से जल्दी करें और जो भी चीज है उसको ला करके हमारे volunteers को दे दें Thank you